परिचय नमस्कार दोस्तों आपको अपना टेलिवीजन, फ्रिज, डीवीडी प्लेयर, वीडियो गेम, कम्प्यूटर और फैक्स मशीन चलाने के लिए किस चीज की जरूरत पड़ती है? हाँ, विद्युत की विद्युत सदैव ही हमारे आसपास उपस्तित रहती है, क्यूंकि यह प्रकिर्थिक रूप से विद्यमान है उधारन सरूप, बिजली का चमकना, धर्ती और बादलों के बीच, इलेक्ट्रोन का प्रवा है आईए, इस पार्ट में विद्युत के बारे में विस्तार से जाने उद्देशे इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे विद्युत को परिभाशित करना विद्युत धारा और आवेश के बीच संबन्द इस्थापित करना दो प्रकार की विद्युत की पहचान करना विद्युत चालक और विद्युत रोधक को परिभाशित करना विद्युत आप देर शाम को कैसे पढ़ते हैं? निश्चित ही आप अपने कमरे में एक विद्युत बल्ब की सहायता से प्रकाश करते हैं क्या आपको कभी जिग्यासा हुई है कि विद्युत बल्ब और ट्यूब लाइट कैसे दीप्थ होते हैं? उन्हें दीप्थ होने के लिए विद्युत की जरूरत होती है विद्युत धारा विद्युत तार से होते हुए बल्ब के फिलामेंट तक जाती है और उसे दीप्थ होने तक गर्म करती है स्थिर विद्युत जब हम अपने बालों में कंखी करते हैं और कंखी को कागस के छोटे टुकडों के करीब ले जाते हैं तो कागस के टुकडे कंखी की तरफ आकरशित होते हैं तब हम कहते हैं कि कंखी विद्युत से आवेशित है इस पर सबसे पहले एक ग्रीक व्यक्ति थेल्स ने धाई हजार साल पहले ध्यान दिया था थेल्स ने देखा कि एंबर को रेशम के कपड़े से रगड़ने पर ये छोटे पंखों को आकरशित करता है इसका कारण थिर विद्युत थी इलेक्टिसिटी यानि विद्युत शब्द की उत्पत्ती इलेक्ट्रॉन शब्द से हुई है धनात्मक और रिनात्मक आवेश आईए धनात्मक और रिनात्मक आवेश को समझने के लिए एक कदिविधी करें एबोनाइट की एक छड़ लेजिए और इसे एक उनी कपड़े से रगड़िए अब इस छड़ के बीच में धागा बांद के इसे लटका दीजिए अब इसी प्रकार से एबोनाइट की एक और छड़ को आवेशित कीजिए और लटकती हुई छड़ के पास ले जाईए आपने क्या देखा? लटकती हुई छड़ दूसरी छड़ से दूर हट गई अब शीशे की एक छड़ लीजिए और इसे एक रेश्मी कपड़े से रखड़िए इस आवेशित शीशे की छड़ को लटकती हुई आवेशित एबोनाइट की छड़ के पास ले जाईए आपने क्या देखा? लटकती हुई एबोनाइट की छड़ शीशे की छड़ के समीप आ गई धनात्मक और रनात्मक आवेश एबोनाइट और शीशे पर उत्पन्न आवेश की प्रकृती भिन्न थी इन दो प्रकार के आवेशों को धनात्मक और रनात्मक आवेश कहते हैं धनात्मक आवेश को धन के चिन यानि प्लस से प्रदशित करते हैं और रनात्मक आवेश को रिन के चिन यानि माइनस से प्रदशित करते हैं सिर्फ मानेता के लिए शीशे पर रेशम के रगड़ने से उत्पन आवेश को धनात्मक मानते हैं और एबोनाइट को उनी कपड़े पर रगड़ने से उत्पन आवेश को रनात्मक मानते हैं पहले की गदिविधी के आधार पर हम कह सकते हैं कि समान आवेश एक दूसरे को विकरशित करते हैं और आस जब आवेश एक दूसरे को आकरशित करते हैं। तो हम कहते हैं कि पिंड आवेशित हो गया है। गतिशील या प्रवाहमान आवेश विद्युद्धारा का निर्मान करते हैं। एक विद्युद्धारा रनात्मक आवेशी इलेक्ट्रॉनों की गतिशीलिता से बनती है। इलेक्ट्रॉन का प्रवाह हमें विद्युद्ध प् प्रियोग टार्च या रेडियो में विद्युत के स्रोत के रूप में प्रियोग करते हैं। सभी बैटरियों में प्लस और माइनस निशान लगे दो टर्मिनल होते हैं। और विद्युत धारा का निर्माण होता है। ये इलेक्टरॉन रिनात्मक टर्मिनल से धनात्मक टर्मिनल की दिशा में प्रवाहित होते हैं। अतासेल एक ऐसा यंत्र है जिसमें रासाइनी कूर्जा विद्युत उर्जा में परिवर्तित होती है। विद्युत चालक और विद्युत रोधक कुछ धातूएं विद्युत धारा को स्वयम से प्रवाहित होने देती हैं, दूसरी ऐसा नहीं करती हैं। विद्युत चालक हैं, वो पदार्थ जिन से होकर विद्युत धारा प्रवाहित नहीं होती, उन्हें विद्युत रोधक कहते हैं। पदार्थ विद्युत का चालक है या नहीं, इसका परिक्षन किया जा सकता है। विद्युत चालक और विद्युत रोधक विद्युत का प्रयोग करते समय, चालक और रोधक दोनों का महत्व होता है। सारांश बिजली का चमकना आकाश में विद्युत का निर्वर्तन है। सेल विद्युत धारा का स्रोध है। सेल एक यंत्र है, जिसमें रासायनिक उर्जा विद्युत उर्जा में परिवर्तित होती है। सेल के युग्म को बैटरी कहते हैं, विद्युत धारा मापी यंत्र को एम मीटर कहते हैं, धातू और अकारबनिक लवन अच्छे विद्युत चालक होते हैं, अधातू और कारबनिक यौगिक विद्युत रोधक होते हैं। झाल झाल